Hello everyone, my name is Kuldeep Singh Rathore and welcome in GATE Wallah platform. Guys, आप सबको पता है आप लोगों के लिए जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट या इन्फॉर्मेशन होती है टाइमली बेसिस पर आपको मिल जाती है GATE Wallah के प्लेटफॉर्म पर। गाइस, काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो computer science, DA, electronics branch, इन सब ब्रांच से बिलोंग करते होंगे। और गाइस, इन ब्रांचेस के बच्चे जो होते हैं वो ज़्यादातर पीएसयूज के बारे में वरी होते हैं कि सर कौन कौन से पीएसयूज में हमारे लिए भी अपॉर्चुनिटीज होती है। तो गाइस, आप सबको पता है Indian highway management company limited जो NHAI का इनिशिएटिव है, यहाँ पर रिक्रूटमेंट आई थी GATE score कार्ड के बिहाफ पर computer science, electronics and data science and artificial intelligence के बच्चों के लिए। और यहाँ पर इंजीनियर आईटीएस की इवन ग्रेड की यहाँ पर वैकेंसीज आई थी, जिसमें सैलरी रेंज भी फोर्टी थाउजेंड से लेके वन लाख फोर्टी थाउजेंड था और डायरेक्ट रिक्रूटमेंट थी बेसिस ऑफ IHMCL। तो गाइज यहाँ पर फाइनली जो है इनकी शॉर्ट लिस्टिंग जो है यहाँ पर आ चुकी है। और यहाँ पर अगर हम बात करें गाइज, शॉर्ट लिस्टिंग देखकर जो GATE score कार्ड है वो भी मेंशन है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो गाइज किस लेवल का कंपटीशन जो है कंप्यूटर साइंस में, इलेक्ट्रॉनिक्स में और डाटा साइंस में, data science and artificial intelligence में जा रहा है। क्योंकि कट ऑफ अगर आप देखो गाइज तो रियली गाइज काफी ज्यादा सरप्राइजिंग है, बहुत हाई कट ऑफ गया है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे जो फर्स्ट स्टूडेंट जनरल में शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं तो उनका यहाँ पे जनरल कैटेगरी है 986 उनका GATE score था जो यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर देखेंगे ये पवन कुमार जी जिनका 907 ओबीसी एनसीएल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। ऐसे ही यहाँ पर 906, 903, मयंक जमान जी 894। तो इस तरीके से ये मेरिट लिस्ट अगर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। जनरल में यहाँ पर जो लास्ट जो सिलेक्शन हुआ है वो 855 GATE score पर यहाँ पर हुआ है और ऑलमोस्ट 13 स्टूडेंट जो है वो जनरल में यहाँ पर शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं। नेक्स्ट अगर हम OBC NCL central list only के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी कट ऑफ अगर आप देखोगे 838 से GATE score से स्टार्ट हुआ है और 753 GATE score तक यहाँ पर ओबीसी की कट ऑफ भी गई है। यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली 8 बच्चे शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं। एससी के बारे में अगर हम बात करें गाइस तो एससी में यहाँ पर 788 से बच्चा जो है फर्स्ट स्टूडेंट जो है वो शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं और जो लास्ट स्टूडेंट है वो 628 पर यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि एसटी में यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं। एससी में 788 से 733 तक बच्चे जो है वो यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं। 3 स्टूडेंट एससी में यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं। एसटी में यहाँ पर 2 स्टूडेंट शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं। तो फर्स्ट जो है वो 673 से लेके और जो सेकंड स्टूडेंट है वो 628 GATE score रखे हैं। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 8116 और 797 वाले स्टूडेंट शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं। पीडब्ल्यूडी में भी अगर आप देखोगे 650 से 450, 650 एंड 459 के आसपास यहाँ पर कट ऑफ गई है। तो गाइस कट ऑफ जो है काफी ज्यादा सरप्राइजिंग है, काफी हाई कट ऑफ गई है। ये स्टूडेंट्स का फाइनल सिलेक्शन हुआ है GATE score कार्ड के बेसिस पर और इनकी वैकेंसीज अप्रोक्सीमेटली 30 के आसपास वैकेंसीज थी। तो 30 वैकेंसीज के लिए computer science, data science and artificial intelligence and यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स के बच्चों के लिए रिक्रूटमेंट करी थी। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे डायरेक्ट जो है यहाँ पर रिक्रूटमेंट था GATE score कार्ड के बिहाफ पर। तो गाइस कट ऑफ जो है काफी ज्यादा सरप्राइजिंग है, काफी हाई कट ऑफ है। That's why मैं computer science, artificial intelligence and जो भी स्टूडेंट्स बिलोंग करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स से, इन बच्चों को मैं बोलना चाहूँगा कि इवन आप अगर आईआईटी भी ज्वाइन करना चाह रहे हो या फिर आप GATE में से पीएसयू भी ज्वाइन कर रहा है, करना चाह रहे हो तो आपको GATE score को काफ़ी ज़्यादा हाई रखना पड़ेगा बिकॉज कॉम्पिटिशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है इन ब्रांचेज में। और इवन आईआईटीज में एडमिशन लेते वक्त भी computer science, data science and artificial intelligence और इलेक्ट्रॉनिक्स का GATE score काफ़ी ज़्यादा हाई जा रहा है और उस हिसाब से जो पीएसयू है उनमें भी ये जो GATE score है काफ़ी ज़्यादा हाई जा रहा है। तो दैट्स वाई अगर आप एम रखते हो कि कंप्यूटर साइंस से मुझे पीएसयू ज्वाइन करनी है, डाटा साइंस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से भी ये IHMCL की जो अपॉर्चुनिटी है ये अपॉर्चुनिटी अवेलेबल थी। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए भी अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल थी। तो अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप टारगेट करिए कि GATE score काफ़ी अच्छा आप रखें, एक आइडिया भी आपको यहाँ पर मिल गया होगा। तो गाइज ये सब वीडियोज हम आपको इसीलिए प्रोवाइड करते रहते हैं जिससे कि आप लोग एक टारगेट अपना सेट कर पाओ कि किस लेवल तक कट ऑफ जा रही है, जिससे कि डेफिनेटली आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन पता रहे। बाकी गाइज नेक्स्ट वीडियो में किसी और पीएसयूज का जब अगर अनाउंसमेंट होगा, GATE score वगैरह का अनाउंसमेंट होगा, तो आपको उसके बारे में भी इन्फॉर्मेशन GATE Wallah के प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगी। अगर IHMCL का जो डिटेल एडवर्टाइजमेंट आया था इसके बारे में अगर आपको और ज़्यादा डिटेल देखनी है तो आप IHMCL NHAI GATE Wallah करके सर्च करेंगे तो आपको वीडियो मिल जाएगा। उसमें जाके आप चेक कर सकते हैं कि नोटिफिकेशन में क्या-क्या वैकेंसीज थी, क्या थी। ये फाइनल जो है शॉर्ट लिस्टिंग आ चुकी है और यहाँ पर कितना GATE score रिक्वायर्ड था वो भी आ गया। तो जो फ्यूचर एस्पिरेंट है अगर IHMCL में वैकेंसीज आती है तो आपको कितना GATE score टारगेट अपना रखना है तो वो भी आपको एक आइडिया मिल गया होगा। रेस्ट आप Kuldeep sir underscore PW Telegram channel join कर लीजिएगा। आप में से जो भी स्टूडेंट यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं डेफिनेटली आप लोग इन्फॉर्मेशन भी दे सकते हैं, जिससे कि आप लोगों की जो एक्सपीरियंस है उससे हम अदर जो स्टूडेंट है उनको भी गाइड कर पाए। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और अपडेट के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, see you.